तो दोस्तों आज के वीडियो में यार हम बात करने वाले हैं Life After Blogging. जब आप ब्लॉगिंग वाली फील्ड में यार इंटर कर जाओगे ना, अभी तो हो सकता है आपने कोई इंटरव्यू वगैरह देखा हो, आप अट्रैक्ट हो गए हो कि यार ब्लॉगिंग में जो है वो बहुत ज़्यादा पैसा है, तो यार नो डाउट यार ब्लॉगिंग में है तो पैसा बहुत ज़्यादा। ये बोलोगे कि यार पैसा नहीं है, एक भी पैसा नहीं कमा पाओगे, तो भाई वो कहना सही नहीं रहेगा, क्योंकि यार मेरी खुद की लाइफ जो है ना यार वो ब्लॉगिंग की वजह से ही चेंज हुई है। अब जब जिसकी वजह से चेंज हुई है मैं बोलूँ यार कि भाई आप ना करो आपकी लाइफ नहीं चेंज होगी, उसका कोई सेंस बनता नहीं है। और मेरी क्या यार बहुतों की लाइफ जो है वो ब्लॉगिंग और YouTube की वजह से चेंज हुई है। बहुतों की लाइफ में ना गूगल का बहुत बड़ा रोल है, खासकर गूगल adsense का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि गूगल adsense से ही यार ब्लॉगिंग के केस में भी पेमेंट आती है और YouTube के, के भी जो है वो केस में पेमेंट आती है। तो क्या चेंजेस लगे यार, मैं अपने एक्सपीरियंस से बात करूंगा यार। मैं जो है ब्लॉगिंग 2016 से कर रहा हूँ, कर तो रहा हूँ। अगर मैं बात करूँ जाकर के तो मैंने 2015 में पहला अपना डोमेन नेम जो है वो लिया था ब्लॉगिंग के पर्पज़ से ही। मार्च 2015 में मैंने अपना पहला डोमेन नेम लिया था यार ब्लॉगिंग के पर्पज़ से, जिसको आप मैंने पब्लिक कर रखा, आप लोगों के साथ शेयर है। और आप देखोगे तो मेरे अबाउट सेक्शन में भी आपको जो है उसका लिंक मिल जाएगा, जो कि है I am Rohit dot in, और जिसको यार मैंने सक्सेसफुल बना भी दिया है। अगर किसी ब्लॉग पर यार 1 मिलियन के ऊपर ट्रैफिक आ रहा है तो उसको आप क्या बोलोगे यार, उसको एक सक्सेसफुल वेबसाइट बोलोगे, ब्लॉग तो नहीं बोलेंगे क्योंकि ब्लॉग टाइप की चीज़ है नहीं उसमें ज़्यादा। ज़्यादातर जिन चीज़ों से ट्रैफिक आ रहा है ना वो टूल टाइप की चीज़ है, क्योंकि मेरी एक्सपर्टीज़ जो है ना वो आर्टिकल राइटिंग नहीं है। मेरी एक्सपर्टीज़ जो है ना यार वो यार है कोडिंग की मदद से कुछ यूटिलिटी टूल्स बना देना जो लोगों के लिए यार यूज़फुल रहेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए अगर मैं बात करूँ अपने ही वेबसाइट में तो Twitter ट्रेंडिंग वाला टूल है, उसमें अच्छा खासा ट्रैफिक आता है। तो इस तरीके से मैं जो है कई सारे टूल्स वाले पे काम करता हूँ, इसलिए मेरा जो I am Rohit वाला है वो ब्लॉग कम कह सकते हो, वो एक मल्टी निच टूल वेबसाइट जो है वो ज़्यादा हो गया। तो ये तो ये चीज़ रही। तो यार देखो ब्लॉगिंग से पहले जो है अपन करते थे यार जॉब। तो अगर मैं जॉब और ब्लॉगिंग को कंपेयर करूँ जा करके, तो यार जिस तरीके से जॉब में यार ग्रोथ हो रही थी ना, उस तरीके से तो यार हमको दसियों बीसियों साल लग जाते जिस लेवल पे यार अभी हम पहुँच गए हैं। और नो डाउट ब्लॉगिंग एक ऐसी चीज़ है जो अगर आपको समझ में आ जाती है, आप सही से जो है उसको यार समझ लेते हो, सही डायरेक्शन पे अगर आप काम करने लगते हो ना, तो बहुत कम समय में आपको जो है वैसा रिजल्ट दे सकती है जो यार मुझे नहीं लगता कि आप हो सकता है पूरा ज़िंदगी भर जॉब करते रहो तो हो सकता है वैसा रिजल्ट मिले जा करके। तो यार देखो इस चीज़ में मैं जॉब के खिलाफ नहीं हूँ, क्योंकि देखो हर चीज़ हर किसी के लिए नहीं बनी होती। जैसे अगर हम कोडिंग की बात करें तो ज़रूरी नहीं है कि कोडिंग से मैं क्या है बहुत अच्छा पैकेज लगता है, जब कोई बंदा कोडिंग वोडिंग सीख लेता है, फुल स्टैक डेवलपर बन जाता है, तो उसको बहुत अच्छा पे आउट मिलता है, बहुत अच्छे उसके इंक्रीमेंट्स होते हैं, मतलब लाइफ बहुत बढ़िया है। आपने ऐसे बहुत सारे वीडियोस वगैरह देखे होंगे। तो मैं जॉब के जो है वो खिलाफ नहीं हूँ, बट ये चीज़ तो यार एक बिल्कुल फैक्ट वाली चीज़ है ना यार कि जॉब की अपेक्षा ये जो अभी चल रहा है, जो अभी का टाइम चल रहा है, उसमें यार जो इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंसर बनने वाला जो सिस्टम हो गया, अगर कोई सही शॉर्ट इन्फ्लुएंसर बन जाता है, उनका उसका बहुत सारे लोगों पे जो है वो इन्फ्लुएंस होने लगता है, मतलब उसके बहुत सारे फॉलोअर हो जाते हैं, वो किसी भी प्लेटफॉर्म पे हो यार, चाहे तो वो YouTube पे हो, चाहे तो वो आपका Instagram पे हो, उनको देखोगे यार वो एक दो साल के अंदर उनकी लाइफ क्या से क्या हो गई है। बहुत सारे एग्जाम्पल है यार। अगर आप व्लॉगिंग की दुनिया में देखोगे जाके तो सौरभ जोशी की यार अर्निंग ना अभी एक वीडियो जो है वो धोखे से जो है ब्लॉगिंग कर रहे थे तो भाई उनका जो है अर्निंग डिस्प्ले हो गया था व्लॉग में ही। तो आप समझ सकते हो यार एक बंदा जिसकी एज अभी यार कुछ नहीं है यार, बिल्कुल टीनेज वाली चीज़ में ही आते हैं ना, उस हिसाब से देखो जा करके यार बंदे की अर्निंग इतनी पिचासी नब्बे लाख रुपए महीने के आसपास जा रही है। तो आप बताओ यार ऐसा कौन सा बंदा होगा यार, बड़ी बड़ी कंपनी के यार जो सीईओ होते हैं ना, अगर हम बात करें जाकर के, तो यार उनका भी यार महीने का यार नब्बे लाख रुपए पे आउट नहीं होता। मैं माइक्रोसॉफ्ट और गूगल के सीईओ की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं एक नॉर्मल लेवल के यार इंडिया में जो कंपनीज वगैरह हैं उनकी बात कर रहा हूँ कि उनके यार जो सबसे हाई पेइंग जॉब्स होती है उसमें जो उनके कह सकते हो यार जो हाई डेजिग्नेशन वाली जो जॉब्स होती है यार उसमें जो यार लोग काम करते हैं उनका भी इतना सैलरी नहीं होता है। तो ये चीज़ है। तो इससे ये तो चीज़ है कि चाहे तो आप ब्लॉगिंग कर रहे हो, चाहे तो आप YouTube कर रहे हो, अगर अगर आपकी किस्मत चमक गई ना तो भाई बहुत ज़्यादा पैसा कमाने वाले हो, पूरे ड्रीम जो है वो आप एक दो तीन साल के अंदर ही जो है वो आप पूरे कर लोगे। बहुत सारे लोग हैं यार जो वायरल हो जाते हैं, वायरल होने वायरल होना तो चलो एक कम कह सकते हैं यार कि वो किस्मत वाली बात हो जाती है यार। अभी वो एक हंस वाला कुछ चल रहा था ना, तो उसमें देखो वो जो है वायरल हो गया। अभी जो एक आपका वीडियोज़ वगैरह ऐसे कई सारे टिकटॉक पे या शॉर्ट वीडियोज़ रहते हैं, उसमें कोई भी बंदा वायरल हो जाता है, फिर उसको कहीं किसी शो में बुलाया जा रहा है, कहीं किसी जगह बुलाया जा रहा है, और भाई वो उसको इतनी उसकी डिमांड इतनी हो जाती है ना कि भाई हर कोई पीछे चलने लगता है। इवन ये तक हो जाता है यार कि जैसे एक था ना भी कोई बच्चे ने बढ़िया गाना गाया हुआ था, तो जो नीचे जो लोग यार पॉलिटिकल पार्टीज होती है, जो नेता वेता रहते हैं, वो भी यार उसको लेकर के चल देते हैं प्रचार में, क्योंकि कुल मिलाकर के हर कोई उसी के पीछे भग रहा है जिसके पास एक ऑडियंस है। और अगर आप ब्लॉगिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बात करें तो पैसा किस चीज़ से बनता है? बनता है ऑडियंस से, ट्रैफिक से। ट्रैफिक एक्चुअल में होता क्या? ट्रैफिक लोग ही तो होते हैं। तो जिस ब्लॉग में, जिस वेबसाइट पे भाई दबा के ट्रैफिक आ रहा होता है, उस वेबसाइट में यार दबा के अर्निंग हो रही होती है। तो तो यार अगर हम बात करें यार Life After Blogging में, तो यार बहुत सारे चेंजेस आते हैं। सबसे पहला तो चेंजेस आता है कि आपका आपकी खुद के टाइम पे और पे कंट्रोल हो जाता है। देखो जब जॉब आप कर रहे होते थे ना, तो हम अगर बात करें तो देखो यार आपका आधा समय तो सोने में चला जाता है। अगर आपने बहुत अच्छा अपने आप को मेंटेन कर रखा हुआ है, योगा करते हो, मेडिटेशन ध्यान वगैरह लगाते हो, तो आपका बहुत कम नींद में ही जो है ना वो आप अपना सिस्टम जो है वो पूरा कर लेते हो, जो भी आपको एनर्जी चाहिए होती है। तो कह सकते हैं यार कि एक तिहाई हिस्सा जो है हमारी ज़िंदगी का यार ना वो तो यार सोने में ही चला जाता है। उसके बाद उसके बाद आठ से दस घंटे की यार इंडिया में एक नॉर्मल लेवल की जॉब होती है।
ठीक है, तो आधा टाइम तो यार जो आपका दूसरों के लिए चला जाता है पैसा कमाने में, क्योंकि पैसा कमाना भी यार एक नीड है। तो आपका क्या है ना, कभी आपके टाइम पे जो है ना वो कंट्रोल नहीं रहता है। तो वो कंट्रोल जो है वो हमको मिलता है यार, अगर हम ऐसा कुछ बिजनेस या कोई भी चीज़ ऐसी सेटअप कर लेते हैं ना, तो उससे वो कंट्रोल हमारे टाइम पे आता है। अब हमारा टाइम खुद का है, जैसे कि अब फॉर एग्जांपल के लिए मैंने अपना ये पर्सनल एक स्पेस बना रखा है जहाँ पे मैं ब्लॉगिंग वगैरह यार करता हूँ, वेबसाइट्स वगैरह बनाता हूँ ना। तो अब क्या मेरे टाइम पे मेरा कंट्रोल है। अब मेरे लिए संडे ही नहीं है कि जैसे एक जब मैं जॉब करता था कि यार नहीं सिर्फ संडे को छुट्टी होगी यार तभी जो है वो हम यहाँ घूमने जाएंगे, वो अपना प्लानिंग करेंगे जाकर। अब यार मेरा जिस दिन करता है मेरा उस दिन संडे है। मैं संडे को नॉर्मली ज़्यादा काम करता हूँ और दिन की अपेक्षा, पता नहीं कैसा क्या हैबिट बना हुआ है कि संडे को मैं और दिन की से अपेक्षा अब ज़्यादा काम करता हूँ। और मेरा जिस दिन मुझे लगता है यार कि किसी दिन कोई कहीं घूमने का कुछ प्लान कर रखा हुआ है, गाँव जाने का प्लान कर रखा है, तो वो कोई दिन पे निर्भर नहीं है कि नहीं संडे होगा तभी जो है हम एंजॉय करेंगे। तो सबसे पहला तो ये चेंज आ गया यार कि ब्लॉगिंग के बाद कि यार अपने टाइम पे जो है अपना बहुत ज़्यादा कंट्रोल आ गया, जो कि अगर आप ये सब यार ब्लॉगिंग से नहीं आएगा, जो भी आप बिजनेस सेटअप करते हो या आप YouTube पे करते हो वो आपका अच्छा खासा चल जाएगा, आपको डायरेक्टली पैसे मिलने लगेंगे। देखो पहले सब सुविधा उपलब्ध नहीं थी, अगर हम आज से 15-20 साल पहले की बात करें तो सब सुविधा उपलब्ध नहीं थी। आज के टाइम पर ऐसा है इन्फॉर्मेशन की से इंटरनेट की मदद से कि आपको ज़रूरी नहीं है कि आप जॉब ही करो जा करके, अगर आपके अंदर कोई स्किल है तो आप यार उसका यूज़ करके जो है ना वो घर बैठे अपने टाइम पर कंट्रोल रखते हुए जो है वो चीज़ों को कर सकते हो और कहीं ज़्यादा पैसा जो है वो कमा सकते हो। और फिर से मैं बोल रहा हूँ मैं जॉब के खिलाफ नहीं हूँ, क्योंकि मैं मैं खुद जॉब करके बैठा हुआ ना, तो वो चीज़ नहीं, हर चीज़ हर किसी के लिए नहीं बनी होती है भाई। अगर भाई ये सबको सब लोग ही अगर ब्लॉगर बन जाएंगे, सब लोग ही अगर YouTube करने लगेंगे ना, तो यार पूरा इकोसिस्टम जो है वो डिस्टर्ब हो जाएगा ना, कोई कंपनी में जॉब ही नहीं करेगा भाई, जो पूरा एक समझ रहे हो ना, पूरा सब जो है वो गड़बड़ हो जाएगा। तो हर चीज़ हर किसी के लिए नहीं बनी हुई है, बट मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि आप जो है इधर पे ट्राई मार सकते हो, हो सकता है आप इस चीज़ के लिए बने हो, तो ये एक चीज़ रहेगी। तो सबसे पहली बात हमने बात करी ना कि यार आपका आपके टाइम पे बहुत ज़्यादा कंट्रोल हो जाता है। प्लस आपको जो सेकंड चीज़ आती है वो आती है यार आपको रैपिड ग्रोथ मिलती है। रैपिड ग्रोथ जब हम देखो जॉब करते हैं तो हमारा सालाना बेसिस में इंक्रीमेंट हो रहा होता है, और उस इंक्रीमेंट के लेवल पे भी यार जब आप कंपनी में काम या कर रहे होगे आप, तो अब मेरी आप इस बात को समझोगे कि आपको पता है कितनी ज़्यादा जो है वो चाटुकारिता चलती है कि भाई जो ज़्यादा बटरिंग कर रहा होता है ना उसका ज़्यादा इंक्रीमेंट होता है। भले ही आप कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हो, कितना अच्छा काम कर रहे हो, बट भाई आपके साथ जो है पॉलिटिक्स हो जाती है। और जो खासकर ज़्यादा बड़ी कंपनीज़ है ना उनमें ये चीज़ जो है वो ज़्यादा चलती है, क्योंकि उसमें थोड़ा लेयर वाइज काम होता है कि भाई आप जो है वो इंजीनियर हो, आपके ऊपर एक टीम लीडर है, फिर उसके ऊपर भाई मैनेजर है, टेक्निकल मैनेजर है, मतलब समझ रहे हो ना, पूरी एक रेल बनी होती है ऊपर तक। तो आपके मैनेजर के, के अलावा या आपके टीम लीडर के अलावा जहाँ पर बहुत बड़ा स्टाफ होता है वहाँ पर ऊपर कोई जानता ही नहीं, उससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है कि भाई क्या है उसको। तो वो तो जो रिपोर्ट लेता है वो अपने मैनेजर से लेता होगा, मैनेजर जो है वो टीम लीडर से लेता होगा, टीम लीडर जो है वो भाई एक जो बिगनर लेवल का जूनियर इंजीनियर टाइप का होगा उससे लेता होगा जाकर। उस, उस इंजीनियरिंग में भी अलग अलग चीज़ें है भाई, junior engineer, engineer, senior engineer, तो ऐसे भी पूरी जो है वो रेल बनी हुई है। तो ये कुछ यार जो प्रोसेस चलते हैं ना, तो इस प्रोसेस में होता क्या है ना कि बहुत धीमे धीमे आपका जो है वो इंक्रीमेंट हो रहा होता है। 2000 हो गया, जैसे जैसे आपकी पोस्ट बढ़ेगी वैसे वैसे इंक्रीमेंट का अमाउंट बढ़ेगा, बट तब भी जो है वो एक स्लो ग्रोथ हो रही होती है पैसे के मामले में। वहीं अगर हम आज के टाइम पे बात करें जाकर के YouTube हो गया या ब्लॉग हो गया या Instagram हो गया, यहाँ पर कोई अच्छा खासा ग्रो हो जाता है तो रैपिडली वो एक साल के अंदर में जो है वो हंड्रेड टाइम्स से यार ग्रो कर जाता है। कि हो सकता है कि आज जो है फॉर एग्जांपल के लिए मैंने जब 2016 में यार blogging स्टार्ट करी तो पहले जो है वो हंड्रेड डॉलर बने, साल भर करी, साल भर में ही जो है मेरा हंड्रेड डॉलर से जो है वो वन थाउजेंड डॉलर मैंने पकड़ लिया। बट मेरे को blogging सही से आती नहीं थी, मैंने भी कुछ दिमाग लगाए, कुछ ट्रिक्स लगाई, उसके बाद फिर एकदम से डाउन हो गया। क्योंकि बिजनेस का मतलब ही होता है उतार चढ़ाव, ऐसा नहीं है कि आपकी जो ग्रोथ है वो हमेशा जो है आप बिल्कुल चाँद पर ही पहुंच जाओगे ग्रोथ करते करते, वो चीज़ नहीं होगी, ऊपर नीचे ऊपर नीचे जो है चलेगा, जैसे कि स्टॉक मार्केट चलता है। तो ऐसे होता क्या है कि यार मैंने बनाया, रिजल्ट मिला, फिर उसके बाद जो है फिर डाउनफॉल आया, फिर रिजल्ट मिला। बट एक चीज़ हुई कि जितना ज़्यादा आप लर्न करते जाओगे, इन डेप्थ में चीज़ों को समझते जाओगे, उतना ज़्यादा आपको ग्रोथ मिलेगा। तो जब ये कोविड वाला टाइम आया, मैंने परमानेंटली जो है अपनी जॉब 2020 के टाइम पे छोड़ दी। तो मेरे मेरे अंदर भी एक वो चीज़ आई यार कि अब तो मैं जॉब छोड़ चुका हूँ, मेरे पास कोई भी जो है वो, क्योंकि जॉब जो था वो मेन अर्निंग सोर्स था, तो अब मेरे पास यार कोई मेन अर्निंग सोर्स नहीं है, तो उस केस में यार भाई क्या है, मुझे इसी को ही और ज़्यादा मल्टीपल सोर्सेज में जो है वो डिवाइड करना पड़ेगा और ज़्यादा जो है अर्निंग के सोर्सेज क्रिएट करने पड़ेंगे। इसलिए मैंने बहुत सारे अर्निंग सोर्सेज करे। सिर्फ blogging, blogging देखो मेरा मेन अर्निंग सोर्स है, वेबसाइट बना करके एडसेंस से पैसे कमाना वो मेन अर्निंग सोर्स है। बट उसके अलावा भी छोटी मोटी बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे जो है वो अर्निंग जनरेट होती है। इन्वेस्टिंग भी करते हैं, क्रिप्टो पे भी करते हैं, शेयर मार्केट में भी करते हैं, रियल इस्टेट में भी इन्वेस्टमेंट वगैरह कर रखी हुई है, और यार कुछ एक डायरेक्ट बिजनेसेस वगैरह भी कर रखे हैं, कह सकते हो ईमेल मार्केटिंग से रिलेटेड ना, उस पर भी अर्निंग होती है। तो ऐसे बहुत सारा जो है वो डाइवर्सीफाई कर रखा है। डाइवर्सीफाई करना ना अगर आप कह सकते हो यार सोलोप्रेन्योर हो तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि भैया सिर्फ YouTube करना, YouTube चैनल उड़ा और फिर रास्ते में आ गया, तो वो नहीं। एक सही अप्रोच, एक सही फाइनेंशियल अप्रोच ये रहेगी कि भाई जो भी आप इनकम कर रहे हो ना, उस इनकम को अलग स्ट्रीम में लगा करके उससे और इनकम जो है वो वहाँ से छोटी छोटी इनकम जो है वो जनरेट होती रहे। तो इससे क्या रहेगा कि आप डिपेंडेंट नहीं रहोगे, क्योंकि हमेशा यार ग्रोथ नहीं होती रहे, हमेशा जो है वो आपका ब्लॉग या आपका YouTube चैनल जरूरी नहीं है कि आपको अर्निंग करके दे। आप देखते हो गूगल की नई नई एल्गोरिदम आ रही है, जिसकी वजह से क्या है कि अच्छे खासे ब्लॉग्स तक यार हिट हो जाते हैं, सर्वाइवल मुश्किल हो गया। इवन मैं अगर आपको एग्जांपल लूँ जा करके, तो मुझे याद है कि जब मैं blogging सीख रहा था ना, तो साउथ में लाउड हर्ष अग्रवाल, भाई इस समय कोई समय इंटरनेट वगैरह तो उतना ज़्यादा फास्ट चलता नहीं था, टू जी टू जी या थ्री जी होता तो वही भी बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता था। तो हम क्या है उस समय रीडिंग ज़्यादा चलती थी, तो हम उस समय, अभी तो क्या है ना लोगों को ब्लॉगिंग से related niche selection, keyword research, उसके लिए वो YouTube पे वीडियो देख लेते हैं, बट पहले हम लोग लंबे चौड़े यार आर्टिकल ही पढ़ते तो वही एक ऑप्शन था। तो इसलिए साउथ में लाउड जो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर ब्लॉग था। और भाई उस ब्लॉग पे जो है वो डेढ़ दो मिलियन के आसपास जो है मंथली ट्रैफिक आता था। और आज के टाइम पे अगर आप देखोगे उस ब्लॉग का ट्रैफिक तो तीन लाख चार लाख का ट्रैफिक आता है। कंटेंट तो बढ़िया ही लिख रहे हैं यार, अभी भी वैसे ही लिख रहे हैं, अभी भी उस तरीके से मेहनत करी जा रही है। बस यार ऑडियंस जो है ना उस पर्टिकुलर निश में मुझे ऐसा लगता है कि शिफ्ट हो गई है YouTube की तरफ ज़्यादा, क्योंकि विजुअल फॉर्म में जो है ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है वो चीज़ें समझ में आ जाती है, टाइम भी कम लगता है। अगर हम एक तीन हज़ार वर्ड का आर्टिकल पढ़ेंगे और एक हम अगर बीस मिनट का वीडियो देखेंगे तो हमको क्लैरिटी इधर से ज़्यादा मिल जाएगी आसानी से। तो ये चीज़ें, तो यार यही चीज़ें कि देखो ये जो ब्लॉगिंग हो गई, जो चीज़ें आज के टाइम पे चीज़ें चल रही है ना, उसमें अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं मारा तो एटलीस्ट आपको एक बार ट्राई मारना चाहिए। हो सकता है कि आपकी चीज़ें यार सही हिट पड़ जाए। और ग्रोथ तो है यार, ग्रोथ तो बहुत तगड़ी लेवल की है इसमें, क्योंकि यार जो भी चीज़ें कर पाए, मुझे नहीं लगता था यार कि मैं कभी यार ये मैक बुक और ये आईफोन वगैरह यूज़ कर पाऊँगा। भले मैं जॉब करता था बट यार देखो जॉब में क्या होता है, उतनी सैलरी नहीं होती कि पूरी सैलरी हमने एक आईफोन ही खरीद लिया। आपको पता ही यार आईफोन कितना महंगा आता है या मैकबुक वगैरह कितने आते हैं, लाख लाख रुपए जो है वो हो जाए। अब पूरी मान लो मेरी सत्तर अस्सी हज़ार रुपये सैलरी है तो मैं उस पूरी सैलरी का यार तो आईफोन नहीं खरीद लूँगा ना, इतना बेवकूफ़ी जो है वो नहीं थी, इतना समझ था कि यार नहीं ऐसा नहीं करना है। और लोन वोन में लेना आईफोन है, इतना शोबाजी का शौक भी नहीं था। बट यार अब क्या हुआ, अब क्या हो गया ना कि यार यहाँ ब्लॉगिंग में इतना अर्न हो जाता है ना कि यार थोड़ा पैसा जो है यार वो इन चीज़ों को समझने के लिए भी खर्च कर सकते हैं कि चलो यार आईफोन में ऐसा क्या है, चलो यार आईफोन लेते हैं। और एक्चुअली में यार बढ़िया डिवाइस है यार, क्योंकि अगर हम प्रोडक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ये जो एप्पल के प्रोडक्ट हो गए वो काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्टिव रहते हैं, उसमें उल जलूल ऐप भी नहीं रहते हैं, जो ज़रूरत की चीज़ें वो रहती हैं, फालतू के कोई नोटिफिकेशन नहीं कुछ नहीं, उसका हम किसी और में देख लेंगे चल करके ना। बट मुझे अच्छे लगे आईफोन के, जब ये आईफोन या एप्पल मैकबुक ये सब मैंने लिया ना तो मैं इनका एक रेगुलर कस्टमर बन गया। और क्यों मैं बन गया, क्योंकि मैं इन्हें अफोर्ड कर सकता था। अगर मैं अफोर्ड ना कर सकता तो मैं हो सकता है ना बनता, तो मैं वही अपना विंडोज़ ही यूज़ करता। मेरे पास हालांकि मेरे पास तीनों ऑपरेटिंग सिस्टम है, मेरे पास मैं विंडोज़ भी यूज़ करता हूँ, मैं लाइनक्स भी यूज़ करता हूँ, क्योंकि जब मैं कंपनी में काम करता था तो लाइनक्स पे ही ज़्यादा काम होता था तो लाइनक्स ही यूज़ करता था। और अब जो है वो मैकबुक वगैरह यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इसमें मुझे बहुत ही ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस मिलती है। अगर वीडियो एडिट करना है तो फटाफट जो है वीडियो भी एडिट हो जाता है, शूट करना है तो देख सकते हो अभी मैं आईफोन थर्टीन मिनी के थ्रू जो है वो ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें यार तभी पॉसिबल हो पाई यार जब मैं ब्लॉगिंग मैंने करी, उससे अच्छी खासी अर्निंग हुई, मैंने अपनी मेन स्किल को ना शिफ्ट मार दिया। पहले मैं कंपनीज़ के लिए बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में ई आर पीज़ वगैरह में काम करता था, तो वहाँ जब काम करता था तो वहाँ से यार एक, एक डेफिनेट अमाउंट ऑफ सैलरी मिलती थी। यहाँ पर आया यार समझा कि हाँ यार एस ई ओ क्या होता है, कैसे जो है वो काम करना है, कैसे वेबसाइट को रैंक कराना है। और धीमे धीमे समझते समझते यार देखो यार ये एक लर्निंग वाली चीज़ ही है यार, ये बिजनेस हमेशा एक लर्निंग वाली चीज़ होती है। जिस दिन आप लर्निंग छोड़ दोगे उसी दिन जो है भाई आपका बिजनेस का ना डाउनफॉल शुरू हो जाएगा।
तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो यही चीज़ यार है यार कि blogging के बाद यार जो है ना यार लाइफ में बहुत बड़ा बदलाव आता है। और सिर्फ blogging के बाद ही नहीं, मैं कह रहा हूँ ना, blogging को आप रिलेट करो जाके हर डिजिटल जो सोलोप्रेन्योरशिप से आप जो है इसको रिलेट कर सकते हो, चाहे तो आप एक यूट्यूबर हो, चाहे तो आप इन्फ्लुएंसर हो, चाहे तो आप ये हो। अब इसमें इसको आप बहुत बड़े लेवल पे भी कर सकते हो, इससे अपना एक यार पूरा एक कह सकते हो ना एक साम्राज्य खड़ा कर सकते हो, एक कंपनी भी खड़ा कर सकते हो, जिसमें बहुत सारे लोगों ने जो है वो डिजिटल मार्केटिंग यार कंपनी वगैरह भी सेटअप करी और अच्छे खासे क्लाइंट बना करके पहले जब उन्होंने खुद के ब्लॉग रैंक कराया, जब उससे रिजल्ट मिल गया तो उन्हें लगा कि यार ये सर्विस भी प्रोवाइड करनी चाहिए, वो तो दूसरों के ब्लॉग रैंक करवाते हैं। बट लोगों का अलग अलग माइंडसेट है भाई, किसी को बिजनेस करना है अपना माइंडसेट यार कुछ दूसरा है, उसको मैं कई वीडियो में जो है बात कर चुका हूँ कि अपनी अप्रोच थोड़ी दूसरी है, अपने को जो है वो ज़्यादा इसमें नहीं जाना है कि ये बहुत ज़्यादा कंपनी खड़ी करना और ये सब चीज़ें। अपना तो क्या है कि भाई अपना यार गुजारा भर के लिए जो है यार वो पैसा आता रहे, एक अच्छी तरीके की यार कह सकते हो यार एक प्रीमियम लाइफ जी पाएँ, जो मन चाहे वो खरीद पाएँ। अब जो मन चाहे खरीद पाए का मतलब ये नहीं कि भाई चार्टर्ड प्लेन खरीद पाएँ, इतने बड़े सपने भी नहीं है। ज़रूरत के हिसाब से यार जो चीज़ें हैं उसके लिए सोचना ना पड़े, उतने पैसे हो वो चीज़ें खरीद पाएँ और भाई यार मस्त तरीके से लाइफ जिएंगे, लाइफ में इंजॉय करेंगे, अपना गाँव घूमेंगे, वो चीज़ों पे जो है वो यार ज़्यादा फोकस करना चाहिए। ये मेरा मतलब कि अप्रोच है। तो यही यार कुछ है, यही एक वीडियो था, कुछ थॉट्स आ रहे थे, कुछ चीज़ें थी जो आपसे शेयर करने का मन करो, मैं सोचा इस वीडियो के माध्यम से जो है कुछ यार थोड़ा पर्सनल लेवल के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो बात कर लेते हैं। तो बताना यार ये वीडियो जो है वो आपको कैसा लगा, अगर कुछ लगा हो उसमें कुछ इन्फॉर्मेटिव, इन्फॉर्मेटिव तो नहीं था, एक जनरल बातें थी जो हो सकता है कि आप भी उससे कुछ यार रिलेट कर पाए होगे जा कर के। अगर रिलेट कर पाए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब मार देना। मिलते हैं यार अगले वीडियो में, तब तक के लिए भाई धन्यवाद।